नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh Patel स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। आज की वीडियो में हम MS access में form डिजाइन करना सीखने वाले हैं। MS access की प्रीवियस वीडियोस में हमने टेबल बनाना, रिलेशनशिप बनाना, क्वेरी लगाना सीखा है। आज की वीडियो में हम MS access में Form क्या होता है, Form कितने प्रकार के होते हैं और Form को किस प्रकार बनाया जाता है, यह सीखने वाले हैं। Form जो कि एक ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होता है। ग्राफिकल यूजर इंटरफेस मतलब Form में कुछ हेडिंग होती है, कुछ फील्ड होती हैं, कुछ बटन्स होते हैं, इन सबको मिलाकर एक Form क्रिएट होता है। और Form जो बनाया जाता है वह डेटा की एंट्री करने के लिए बनाया जाता है। Form में जो भी डेटा एंटर किया जाता है वह टेबल में स्टोर हो जाता है। तो अभी तक हमने MS access में टेबल को बनाना सीखा, क्वेरी को बनाना सीखा। आज हम Form बनाना सीखने वाले हैं। तो पहले हम Form का इंट्रोडक्शन समझेंगे, Form के टाइप्स को समझेंगे, उसके बाद हम MS access software पर Form को प्रैक्टिकली बनाना भी सीखेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो का, देखते हैं Form होता क्या है। Form MS access का एक ऑब्जेक्ट है। जो Form है वह MS access का एक ऑब्जेक्ट है। MS access में कई प्रकार के ऑब्जेक्ट होते हैं, जैसे कि टेबल, क्वेरी, form, रिपोर्ट। इस प्रकार से MS access हमें कई प्रकार के ऑब्जेक्ट प्रोवाइड करता है। तो Form भी MS access का एक ऑब्जेक्ट है। Form एक ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होता है। जो Form होगा उसमें मल्टीपल टाइप के कंट्रोल्स होंगे, टूल्स होंगे, जैसे कि label, button, text box, radio button, check box. तो Form हमें ग्राफिकल यूजर इंटरफेस प्रदान करता है, मतलब ग्राफिक्स के द्वारा, चित्रों के द्वारा Form को क्रिएट किया जाता है। Form का यूज डेटा एंट्री करने के लिए किया जाता है। जो Form होता है उससे डेटा की एंट्री की जाती है और वह डेटा जाकर टेबल में स्टोर हो जाता है। Form के द्वारा डेटा की एंट्री करेक्ट होती है, क्योंकि Form एक सिस्टमेटिक वे में शो होता है, सही तरीके से शो होता है, तो उसमें डेटा की एंट्री भी सही तरीके से की जा सकती है। Form को डिजाइन करने के लिए कंट्रोल्स मतलब टूल्स का उपयोग किया जाता है। एक Form मल्टीपल कंट्रोल से मिलकर बना होता है। कंट्रोल्स का मतलब होता है टूल्स। एक Form में लेबल होते हैं, टेक्स्ट बॉक्स होते हैं, बटन होते हैं, रेडियो बटन होते हैं, चेक बॉक्स होते हैं। इस प्रकार के कई कंट्रोल्स को मिलाकर एक Form को बनाया जाता है। Form में एंटर होने वाला डेटा टेबल्स में स्टोर होता है। हम जो भी Form में डेटा भरेंगे वह डेटा इनपुट करने के बाद टेबल में स्टोर हो जाता है।
Form से डेटा को इनपुट, एडिट, सर्च और डिलीट किया जा सकता है। Form से हम टेबल में डेटा को एंटर कर सकते हैं, भरे हुए डेटा को एडिट मतलब सुधार सकते हैं, किसी रिकॉर्ड को सर्च कर सकते हैं या किसी रिकॉर्ड को डिलीट भी कर सकते हैं। तो यह होता है MS Access का form. Form MS Access का एक ऑब्जेक्ट है जो कि हमें ग्राफिकल यूजर इंटरफेस प्रोवाइड करता है। Form के द्वारा डेटा की एंट्री की जाती है। एक form मल्टीपल कंट्रोल से मिलकर बना होता है। Form के द्वारा डेटा पर मल्टीपल टाइप के ऑपरेशन भी परफॉर्म किए जा सकते हैं। अब हम समझने वाले हैं कि form कितने प्रकार के होते हैं। MS Access में form कई प्रकार के होते हैं और MS Access form को बनाने की कई मेथड भी प्रोवाइड करता है। यहाँ पर जो मेन form के टाइप्स हैं, मेन पहला form का टाइप होता है single item form. Single item form जिसे columnar form भी कहा जाता है, कॉलनर जो कॉलम के रूप में शो होता है, columnar form भी इसे कहा जाता है जो कि कॉलम के रूप में शो होता है। दूसरा होता है मल्टी आइटम्स form जिसे tabular form भी कहा जाता है, एक टेबल के रूप में शो होता है। तीसरा होता है डेटा शीट form, यह भी टेबल के रूप में होता है। जिस प्रकार से एक टेबल डेटा शीट व्यू में शो होती है उसी प्रकार से होता है डेटा शीट form. और एक होता है स्प्लिट form. स्प्लिट form मतलब जिसमें हाफ स्क्रीन में form को शो किया जाता है और हाफ स्क्रीन में टेबल को शो किया जाता है। तो यह चार MS Access में form के मेन टाइप होते हैं, बेसिक टाइप होते हैं। पहला होता है सिंगल आइटम form जिसमें एक एक रिकॉर्ड को एक बार में शो किया जाता है, इसे columnar form भी कहा जाता है। दूसरा होता है मल्टी आइटम्स form जिसमें एक साथ मल्टीपल रिकॉर्ड को शो किया जाता है, इसे हम tabular form भी कहते हैं। तीसरा होता है डेटा शीट form जो कि एक टेबल के रूप में मल्टीपल रिकॉर्ड्स को एक साथ शो करता है। और लास्ट होता है हमारा स्प्लिट form जो कि form और टेबल को एक साथ शो करने के लिए यूज किया जाता है। तो अभी हमने form का इंट्रोडक्शन समझा, form के टाइप्स को समझा। अब चलते हैं MS Access software पर और इन सभी form को प्रैक्टिकली बनाकर देखते हैं। तो अब हम MS Access software में आ गए हैं। यहाँ पर हमने अपना डेटाबेस ओपन किया है। हमारा डेटाबेस स्कूल नेम से है। इस डेटाबेस में हम मल्टीपल टेबल्स को क्रिएट कर चुके हैं और क्वेरी को भी क्रिएट कर चुके हैं। आज से हम MS Access के डेटाबेस पर form को बनाना सीखने वाले हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने मल्टीपल टेबल्स को बनाया है और क्वेरी को बनाया है।
इस टेबल सेक्शन में हमारी सारी टेबल होती हैं और क्वेरी सेक्शन में हमारी सारी क्वेरी होती हैं। आज हम किसी टेबल के लिए form को बनाना सीखने वाले हैं। तो आपको जिस टेबल के लिए form क्रिएट करना है, सबसे पहले आप उस टेबल को सिलेक्ट करें। तो फॉर एग्जाम्पल हम अपनी एडमिशन टेबल के लिए, हमारे डेटाबेस में एक टेबल बनी है एडमिशन टेबल, जिसके लिए हम form क्रिएट करना चाहते हैं। तो हमने एडमिशन टेबल को सिलेक्ट किया। पहले आपको उस टेबल को सिलेक्ट कर लेना है जिस टेबल के लिए आप form बनाना चाहते हैं। तो हमने एडमिशन टेबल को सिलेक्ट किया है। Form को बनाने के लिए हमें क्रिएट टैब को सिलेक्ट करना है, क्रिएट टैब को। यहां से हम टेबल सेक्शन को सीख चुके हैं, क्वेरी सेक्शन को सीख चुके हैं। आज से हम form सेक्शन को सीखना स्टार्ट कर रहे हैं। पहला जो form हमें सीखना है वह होता है सिंगल आइटम form, जिसे columnar form भी कहा जाता है। कॉलम के रूप में होता है, एक एक रिकॉर्ड को एक बार में शो करता है, उसे कहा जाता है सिंगल आइटम form या columnar form. इसको बनाने के लिए आपको form सेक्शन में form बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप form बटन पर क्लिक करेंगे, आपके सामने एक सिंगल आइटम form या columnar form बनकर आ जाता है। आप देख सकते हैं यहां पर जो हमारी टेबल थी उसी नाम से यह form बनकर तैयार हो गया है। Form का टाइटल है एडमिशन। यहां पर form का एक लोगो आइकन भी शो हो रहा है और हमारे form में वह सभी फील्ड शो की जा रही हैं जो फील्ड हमारी टेबल में है। हमारी टेबल में जितनी भी फील्ड थी उन सबको इस form पर शो किया जा रहा है। नीचे हमें कुछ कंट्रोल बटन भी दिए जाते हैं जिनकी हेल्प से हम रिकॉर्ड को नेविगेट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं। यह होता है हमारा सिंगल आइटम form या columnar form, जिसमें एक एक रिकॉर्ड को एक बार में शो किया जाता है। अभी हमने जो form बनाया है यह हमारे सामने लेआउट व्यू में ओपन है। यदि हम इस form को सेव करना चाहते हैं तो हम कंट्रोल एस से इसे सेव करेंगे। यहां पर आपको form का एक नाम भी देना होता है। बाय डिफॉल्ट form उसी नाम से सेव होता है जिस नाम से आपकी टेबल होती है। तो ऑटोमेटिक यहां पर नाम आ गया है एडमिशन। इसके बाद हम ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं ऑल access ऑब्जेक्ट की विंडो में एक नया ऑब्जेक्ट बन गया है form, और पहला form हमारा कौन सा बनकर तैयार हो गया, एडमिशन form. यदि आप इस form पर डबल क्लिक करेंगे तो यह form आपके सामने आउटपुट में शो होगा। अब आप इसमें रिकॉर्ड को एडिट कर सकते हैं, रिकॉर्ड को एंटर कर सकते हैं, रिकॉर्ड को डिलीट भी कर सकते हैं। यह होता है हमारा सिंगल आइटम form या columnar form. यदि आपको नेक्स्ट रिकॉर्ड पर जाना है तो नीचे आप कंट्रोल बटन का यूज कर सकते हैं, लास्ट रिकॉर्ड पर नेविगेट कर सकते हैं। यहाँ पर मल्टीपल टाइप के बटन होते हैं। यदि आपको एक न्यू रिकॉर्ड एंटर करना है तो न्यू या ब्लैंक रिकॉर्ड पर क्लिक करें तो आप एक नया रिकॉर्ड भी एंटर कर सकते हैं। यह होता है हमारा सिंगल आइटम form या columnar form, जिसको बनाने के लिए आपको सिंपल एक टेबल को सेलेक्ट करना है, कोई भी क्रिएट टैब पर जाना है और form बटन पर क्लिक कर देना है। यह form हमने बना दिया एग्जाम टेबल का। आप देख सकते हैं यह form बनकर तैयार हो गया है हमारी सेकंड टेबल एग्जाम टेबल का। कंट्रोल एस से हम इसे भी सेव कर सकते हैं। तो यह जो form है यह सिंगल आइटम form होता है, जिसे columnar form भी कहा जाता है, जिसमें एक बार में एक रिकॉर्ड को शो किया जाता है। अब हम form का सेकंड टाइप सीखते हैं, जो कि होता है मल्टी आइटम form या tabular form. तो पहले हम टेबल को सिलेक्ट करेंगे जिस टेबल का form हमें बनाना है। इसके बाद हम क्रिएट टैब को सिलेक्ट करेंगे। Form सेक्शन में हमें एक ऑप्शन प्राप्त होता है मोर फॉर्म्स। यहां पर हम डिजाइन व्यू से भी form बना सकते हैं, विजार्ड के माध्यम से भी form बना सकते हैं। इन सभी ऑप्शंस को हम आने वाली नेक्स्ट वीडियोस में सीखेंगे। आज केवल हम बेसिक सभी form को बनाना सीख रहे हैं। तो पहला form हमने सीखा columnar form या सिंगल आइटम form. अब हम सीखने वाले हैं मल्टी आइटम form को। उसको बनाने के लिए आपको form सेक्शन में मोर फॉर्म्स बटन पर क्लिक करना है। यहां पर आप देख सकते हैं हमें चार प्रकार के ऑप्शन शो किए जा रहे हैं। इसमें से जो form अब हम बनाने वाले हैं वह है हमारा मल्टी आइटम form. हमें इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। आप देख सकते हैं अब जो form बनकर तैयार हुआ है यह है हमारा मल्टी आइटम form. इस form में एक साथ मल्टीपल रिकॉर्ड को शो किया जा रहा है। हमारी टेबल के मल्टीपल रिकॉर्ड को एक साथ शो किया जाता है मल्टी आइटम form में, जबकि सिंगल आइटम form में, columnar form में एक एक रिकॉर्ड को शो किया जा रहा था, जबकि मल्टी आइटम form में या tabular form में एक साथ मल्टीपल रिकॉर्ड को शो किया जाता है। अभी हमारा यह form लेआउट व्यू में ओपन है। आप देख सकते हैं लेआउट व्यू में ओपन है। इसे हमें सेव करना होगा कंट्रोल एस से। बाय डिफॉल्ट form उसी नाम से सेव होगा जिस नाम से हमारी टेबल होती है। हमने यहां पर इसका नाम चेंज करके कर दिया है एडमिशन टैब, मतलब एडमिशन टेबल का यह tabular form है। इसके बाद हम ओके बटन पर क्लिक करेंगे तो हमारा एक और नया form बनकर तैयार हो गया है एडमिशन टैब के नाम से। यह एडमिशन टेबल का tabular form है। इस पर डबल क्लिक करेंगे तो यह form आपके सामने form व्यू में शो हो जाएगा। मतलब यहां से अब आप रिकॉर्ड को देख सकते हैं, रिकॉर्ड को एंटर कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। नेक्स्ट रिकॉर्ड पर जाने के लिए नेक्स्ट बटन है, प्रीवियस रिकॉर्ड पर आने के लिए प्रीवियस बटन है, लास्ट रिकॉर्ड पर आप जा सकते हैं, न्यू रिकॉर्ड को एंटर कर सकते हैं। यह होता है tabular form. आप यहाँ पर किसी रिकॉर्ड की एंट्री भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर एक नए रिकॉर्ड की एंट्री करी है जो कि हम form से कर रहे हैं और ऑटोमेटिक यह एंट्री हमारी टेबल में भी सेव हो जाएगी। इस प्रकार से आप रिकॉर्ड की एंट्री भी कर सकते हैं, किसी रिकॉर्ड को एडिट भी कर सकते हैं। यह होता है हमारा tabular form. तो अभी हमने दो प्रकार के form को समझा, सिंगल आइटम form या columnar form, multi item form या tabular form. अब जो हमारा form का तीसरा टाइप है डेटा शीट form, हम उसको बनाना सीखते हैं। तो पहले हमने टेबल को सेलेक्ट किया, क्रिएट बटन पर क्लिक किया। अब हमें जो डेटा शीट form बनाना है उसके लिए हमें मोर फॉर्म्स बटन पर क्लिक करना है और यहां से सेलेक्ट करना है डेटा शीट form को। आप जैसे ही डेटा शीट form पर क्लिक करेंगे आपके सामने डेटा शीट form बनकर तैयार हो जाएगा। यह form टेबल के डेटा शीट व्यू के समान होता है। जैसे कि हम एम एस एक्सेल में टेबल को दो तरीके से बना सकते हैं, एक होता है डिजाइन व्यू के द्वारा, एक होता है डेटा शीट व्यू के द्वारा। तो डेटा शीट व्यू में जो हमारी टेबल शो होती है वह बिल्कुल इसी प्रकार से शो होती है जिस प्रकार से हमें डेटा शीट form शो किया जा रहा है। डेटा शीट form मतलब नॉर्मल टेबल के रूप में आपके रिकॉर्ड्स को शो किया जाएगा और एक साथ मल्टीपल रिकॉर्ड्स को शो किया जाएगा। इसमें आप रिकॉर्ड को एंटर कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, नया रिकॉर्ड ऐड भी कर सकते हैं। यह होता है डेटा शीट form, जो कि मल्टीपल रिकॉर्ड्स को एक साथ शो करता है और टेबल के रूप में शो करता है। कंट्रोल एस से हम इसे सेव करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने इस form का नाम दिया है admission data sheet. Okay button पर क्लिक करके हम इस form को सेव करते हैं। अब यदि आप इस form को ओपन करेंगे तो यह एक टेबल के रूप में आपके सामने शो किया जाएगा। यह होता है form का थर्ड टाइप, तीसरा टाइप डेटा शीट form. अब हम form का लास्ट टाइप बनाना सीखने वाले हैं जो कि होता है स्प्लिट form. स्प्लिट मतलब स्क्रीन को दो पार्ट में डिवाइड किया जाएगा, एक पार्ट में form शो होगा और एक पार्ट में हमारी टेबल शो होगी। स्प्लिट form को बनाने के लिए पहले हम अपनी टेबल को सिलेक्ट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल हम एग्जाम टेबल के लिए स्प्लिट form को बनाने वाले हैं, तो हमने टेबल को सिलेक्ट किया। इसके बाद हमें क्रिएट टैब को सिलेक्ट करना है, मोर फॉर्म्स बटन पर क्लिक करना है और यहां से सिलेक्ट करना है स्प्लिट form को। आप देख सकते हैं अब जो form हमारे सामने बनकर आया है इसमें हाफ स्क्रीन पर मतलब एक पार्ट में हमें form शो किया जा रहा है और दूसरे पार्ट में टेबल शो की जा रही है। स्प्लिट कर दिया गया है form को, form को दो भागों में डिवाइड कर दिया गया है। एक भाग में हमारा form शो होगा और एक बार में एक ही रिकॉर्ड शो होगा form में, मतलब यह सिंगल आइटम form है और नीचे हमारी कंप्लीट टेबल शो हो रही है। तो हम कह सकते हैं जो स्प्लिट form है वह सिंगल आइटम form और डेटा शीट form का कॉम्बिनेशन है, क्योंकि नीचे हमें टेबल शो की जा रही है डेटा शीट form के रूप में और ऊपर हमें टेबल का एक एक रिकॉर्ड शो किया जा रहा है सिंगल आइटम form के रूप में। यह होता है हमारा स्प्लिट form. कंट्रोल एस से हम इसे सेव करते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने इस form का नाम दिया है एग्जाम स्प्लिट। ओके से हम इसको सेव करेंगे। हमारी access के डेटाबेस में आप देख सकते हैं मल्टीपल form बनकर तैयार हो गए हैं। लास्ट form जो हमने बनाया है वह है एग्जाम स्प्लिट के नाम से। डबल क्लिक करने पर यह form ओपन हो जाएगा। यहां से आप रिकॉर्ड को नेविगेट कर सकते हैं, प्रीवियस रिकॉर्ड पर जा सकते हैं, नेक्स्ट रिकॉर्ड पर जा सकते हैं, नया रिकॉर्ड ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ पर एक नए रिकॉर्ड की एंट्री करी। आप देख सकते हैं हम form में एंट्री कर रहे हैं और वह एंट्री ऑटोमेटिक हमारी टेबल में होती जा रही है। तो यह होता है form. Form के माध्यम से आप नए रिकॉर्ड को एंटर कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में हमने MS access में form क्या होता है यह समझा, form के कौन-कौन से बेसिक टाइप्स हैं उसको समझा और चार प्रकार के form को बनाना सीखा है। सिंगल आइटम form मतलब कि columnar form, एक एक रिकॉर्ड को शो करता है। दूसरा होता है मल्टी आइटम form जिसमें एक साथ मल्टीपल रिकॉर्ड को शो किया जाता है, इसे tabular form भी कहते हैं। तीसरा होता है डेटा शीट form जो कि मल्टीपल रिकॉर्ड को एक टेबल के रूप में शो करता है। और चौथा होता है स्प्लिट form जो कि टेबल और form को एक साथ हाफ स्क्रीन पर शो करता है। तो आज की वीडियो में हमने form को बनाना सीखा। आप इसको प्रैक्टिकली यूज करके देखें। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।